नमस्कार साथियों, तो आज है ट्वेंटी सेकेंड सितंबर 2024, कल ट्वेंटी थर्ड सितंबर मंडे से एक नया ट्रेडिंग वीक शुरू होने जा रहा है। तो बात करेंगे इस वीडियो पे कुछ इंपॉर्टेंट सेक्टर्स के बारे में, कुछ इंपॉर्टेंट शेयर्स के बारे में। कल जैसे ही बाजार ओपन होगा शार्प नौ बज के पंद्रह मिनट पे आपका कड़ी नजर होना चाहिए ये सारे इंपॉर्टेंट सेक्टर्स के ऊपर भी, ये सारे इंपॉर्टेंट शेयर्स के ऊपर भी। फॉर सम रीजन कुछ कंपनी की शेयर में दोस्तों गिरावट होने का बहुत बड़ा चांस है। अब देखिए यहाँ पे कुछ इंडिविजुअल कंपनी की शेयर्स के बारे में और कुछ इंपॉर्टेंट सेक्टर्स के बारे में चर्चा करेंगे, ना कि एंटायर मार्केट के बारे में, ठीक है। तो चलिए एक एक करके शेयर्स का नाम आपके सामने मैं प्रेजेंट करता हूँ, क्या उसके पीछे का रीज़न हो सकता है आपके सामने मैं प्रेजेंट करूंगा। सबसे पहले दोस्तों आईटी सेक्टर की लार्जेस्ट कंपनी भारत का टीसीएस। अच्छा, टीसीएस की शेयर लास्ट डे देखिए भले ही मार्केट में बहुत अच्छा मूवमेंट हुआ था, ऑलमोस्ट फ्लैट में क्लोजिंग दिया था। और Infosys की बात करें, यहाँ पे भी देखिए थोड़ा सा वॉलेटिलिटी था, उसके साथ थोड़ा सा पॉजिटिव में क्लोजिंग दिया। एचसीएल टेक्नोलॉजी की बात करें, शेयर अगर आप देखेंगे लास्ट डे देखिए शुरू में थोड़ा बहुत यहाँ पे ऊपर नीचे ऊपर नीचे करते थे, क्लोजिंग दिया डेढ़ परसेंट ऊपर आके। तो एक्चुअली देखिए ये सारे आईटी कंपनीज के अंदर आप लोगों ने नोटिस किया होगा कि लास्ट एक महीने की बात करिए या लास्ट कुछ महीनों पे काफ़ी अच्छा मूवमेंट देखने को मिला, खास करके बड़े आईटी कंपनी। ध्यान से देखना, Infosys आप देख लीजिए कहाँ से कहाँ पहुँच गया, टीसीएस की बात करें लास्ट एक महीने की बात करें या छः महीने की बात करें कहाँ से कहाँ पहुँच गया। इसके पीछे मेन रीजन था एक्चुअली एफओएमसी मीटिंग के आउटकम, जो कि बहुत उम्मीदें था इस बार रेट कट हो सकता है, रेट कट हो गया तो इस बार दोस्तों थोड़ा सा प्रॉफिट बुकिंग हो सकता है। दूसरी रीज़न ये भी है कि यूएस मार्केट लास्ट नाइट को थोड़ा सा नेगेटिव में क्लोजिंग दिया, चाहे नैस्डैक की बात करें चाहे डाउ जोन्स की बात करें, डाउ जोन्स में ऐसा कोई बहुत बड़ा मूवमेंट नहीं था और नैस्डैक थोड़ा सा कमजोरी के साथ क्लोजिंग देने के कारण हो सकता है आईटी सेक्टर्स में फिर से थोड़ा सा प्रॉफिट बुकिंग हो सकता है। मतलब कोई बहुत बड़ा डीप प्रॉफिट बुकिंग नहीं होगा बिकॉज सामने यूएस की चुनाव है, बट थोड़ा सा माइल्ड प्रॉफिट बुकिंग होने का एक चांस है, ठीक है। तो कल मैं कहूँगा आईटी स्टॉक्स के ऊपर थोड़ा नजर रखिए। ओके, नेक्स्ट बात करेंगे एक और शानदार छोटे से कंपनी जिसका नाम है श्रेष्ठा फिनवेस्ट लिमिटेड। देखिए एकदम पेनी शेयर एक रुपये बहत्तर पैसे के भाव में मिल जाएगा। कल एक्चुअली ना ये कंपनी की शेयर आपको आधा भाव में मिलेगा, आधा भाव। क्यों? क्योंकि कंपनी एक्चुअली स्प्लिट का अनाउंसमेंट किया था। मैं आपको एक बात दिखाने की कोशिश कर रहा हूँ, एक मिनट रुक जाइए। ये देखिए स्टॉक स्प्लिट दिया था one is to two ratio में, ठीक है। तो उसका एक्स डेट जो कंपनी फिक्स किया था वो था कल ट्वेंटी थर्ड को, ट्वेंटी थर्ड सितंबर। तो एज पर एक्स डेट कल यही कंपनी की शेयर आपको आधा भाव में मिल जाएगा, ठीक है। तो मतलब कितना आज आ, मतलब लास्ट डे शेयर क्लोजिंग दिया था एक रुपये बहत्तर पैसे, तो वो डिपेंड करेगा प्री मार्केट में कहाँ पे ओपन होता है। तो लगभग वही मान लीजिए वही पचासी पैसे के आसपास शेयर पहुंच जाएगा, ठीक है। अब देखिए ये मत सोचना कि कंपनी खराब नहीं, प्रॉफिटेबल कंपनी है, जिस पैसे आपके साथ में प्रेजेंट कर रहा हूँ, वरना ऐसे कहो मतलब कितने सारे पेनी शेयर में स्प्लिट होता है, बोनस होता है, वो मैं अक्सर शेयर नहीं करता हूँ, ठीक है। प्रॉफिटेबल कंपनी है।
ओके, नेक्स्ट दोस्तों बात करेंगे, अच्छा यहाँ पे पर्टिकुलर रीज़न के कारण, जैसे कि ब्रेंट क्रूड की प्राइस दोस्तों आप लोगों ने नोटिस किया होगा कि ये देखिए ऑलमोस्ट यहाँ पे कुछ महीनों से लगातार ड्रॉप हो रहा था, ठीक है। और सितंबर की सेकेंड वीक पे ब्रेंट क्रूड रिकॉर्ड ड्रॉप हुआ, 68 डॉलर पर बैरल पे पहुंच गया था। अब लास्ट ट्रेडिंग वीक पे क्या हुआ देखिए, एफएमसी मीटिंग में रेट कट हुआ जिसका इंपैक्ट हमें काफ़ी पॉजिटिव देखने को मिला। फिर से देखिए आपके मिडिल ईस्ट में टेंशन बढ़ चुका है, खबर तो आप लोगों ने रखते होंगे, तो वहाँ पे हमने देखा फिर से बढ़ चुका है। अब देखिए प्राइस जैसे ही बढ़ेगा ना, क्रूड ऑयल की प्राइस, इस चीज़ को पहले आप अच्छे से समझ जाइए, क्रूड ऑयल की प्राइस जैसे इंक्रीज होगा फ़ायदा किसको मिलेगा? ऑयल रिफाइनरी सेक्टर कंपनीज को, क्योंकि वहाँ पे डिमांड बढ़ जाएगा। नुकसान किसका होगा? पेंट सेक्टर का। ठीक वैसे ही ब्रेंट क्रूड का प्राइस जैसे ड्रॉप होगा किसको फ़ायदा मिलेगा? पेंट सेक्टर को मिलेगा। नुकसान किसका होगा? ऑयल रिफाइनिंग कंपनी को, ठीक है। तो जिसके चलते हमने क्या देखा था कि जैसे जैसे यहाँ पे आप देख सकते हो ऑयल प्राइस फॉल किया था ना, और उस वजह से ये जो सारे पेंट सेक्टर की कंपनी आप देखेंगे, ये देखिए इस पर्टिकुलर टाइम पे बहुत स्पाइक कर गया था। क्लियर हो चुका है ना कि किसके साथ कैसा कनेक्शन रिलेशन है। अब क्योंकि देखिए फिर से ऑयल प्राइस इंक्रीज होने लगा और यहाँ पे बहुत बड़ा पॉसिबिलिटी है कि पेंट सेक्टर में थोड़ा सा डाउनफॉल हो सकता है, चाहे एशियन पेंट्स की बात करें, चाहे बर्जर पेंट की बात करें, चाहे यहाँ पे, अ, कंसाई नेरोलैक हो सकता है, आपकी इंडिगो पेंट्स भी हो सकता है, बट पेंट सेक्टर दोस्तों आगे थोड़ा सा फॉल कर सकता है। तो इसके पीछे क्या लॉजिक है, क्या फैक्ट है, बता दिया, ठीक है। ओके, नेक्स्ट बात करेंगे मेटल सेक्टर। मेटल सेक्टर के लिए भी थोड़ा सा मैं कहूँगा टफ हो सकता है, बिकॉज चाइना की बहुत सारे एक्चुअली लास्ट डे ना चाइना की बहुत सारे इकोनॉमिकल डेटा जो है थोड़ा सा वीक था, और नेक्स्ट ट्रेडिंग वीक पे और भी बहुत सारे इकोनॉमिकल डेटा आउट होगा चाइना का, ठीक है। अब देखिए जैसे यूएस में आपको अक्सर इसके पहले भी कहा था, यूएस इकोनॉमी में कुछ भी अच्छा बुरा आता है, कहाँ पे इंपैक्ट होता है? आईटी स्टॉक्स में। ठीक वैसे ही चाइना की इकोनॉमिकल डेटा या चाइना की इकोनॉमी में कुछ भी अच्छा बुरा होता है उस, उस पर इम्पैक्ट कहाँ पे देखने को मिलेगा आपको? मेटल सेक्टर में, ठीक है। तो जिसके चलते कल एक्चुअली टाटा स्टील हो गया, जितने भी बड़े-बड़े मेटल सेक्टर की कंपनीज है जैसे कि जेएसडब्ल्यू हो गया, आपके सेल हो गया, सरकारी कंपनी, उसके शेयर को थोड़ा नज़र रखिए, ठीक है, इसके अंदर थोड़ा सा फॉल कर सकता है, रीज़न मैं आपको बता दिया। ओके, नेक्स्ट दोस्तों बात करेंगे इंपॉर्टेंट शेयर, बट उसके पहले अगर आपको वीडियो अभी तक अच्छा लगा, इन्फॉर्मेटिव लगा, तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करना और प्लीज़ दोस्तों चैनल को सब्सक्राइब करके जरूर रखना इस टाइप की इन्फॉर्मेटिव वीडियो हर रोज़ पाने के लिए। और आप सभी को एक छोटा सा रिक्वेस्ट करूंगा, आज रात की जो साढ़े दस की वीडियो आएगा ना इस चैनल के ऊपर, जिसमें हम नेक्स्ट डे मार्केट प्रेडिक्शन पूरे दिन के लेटेस्ट अपडेट को कवर करते हैं, देखना मत भूलिएगा, वही दस चालीस के आसपास आपको मिल जाएगा इसी चैनल के ऊपर। ओके, नेक्स्ट है दोस्तों इंटर ग्लोब एविएशन लिमिटेड, यानी हमारे इंडिगो एविएशन, एविएशन सेक्टर की लार्जेस्ट कंपनी लिस्टेड में से। तो एक्चुअली लास्ट डे क्या हुआ था, बाजार क्लोज हो जाने के बाद ना एक ब्रोकरेज ने इसको डाउनग्रेड किया था, सेल करने के रेटिंग दिया था और टारगेट प्राइस 15% डाउन साइड दिया था।
और जिस वजह से हो सकता है कि कल उसका इंपैक्ट आपको देखने को मिले, बिकॉज लास्ट डे भी शेयर पॉजिटिव में क्लोजिंग दिया था। अब देखिए कंपनी अच्छी कंपनी है, बट यहाँ पे बात ऐसा है कि ब्रोकरेज द्वारा या कोई रेटिंग एजेंसी कंपनी द्वारा कोई सडनली डाउनग्रेड करता है, डिग्रेड करता है, तो उसमें इंस्टेंट एक इम्पैक्ट होता है, ठीक है। तो जिस वजह से इसको नज़र रखिए। Next important update Spice Jet. अब देखिए ये दोनों एविएशन सेक्टर की कंपनी है, बट ये दोनों में मिक्स्ड मत करना। ये आपकी इंटरग्लोब एविएशन का रीज़न कुछ एक है और स्पाइस जेट का रीज़न दोस्तों कुछ डिफरेंट है। इसका भी मैं आपको रीज़न दिखा देता हूँ। एक्चुअली स्पाइस जेट क्या हुआ था, क्यूआईपी का लॉन्च हुआ था लास्ट ट्रेडिंग वीक पे, याद होगा आपको। उसका जो मतलब अलॉटमेंट, ठीक है, वो हो चुका है, मतलब कंप्लीट हो चुका है अलॉटमेंट करना। तो हो सकता है कि अलॉटमेंट मिलने के बाद थोड़ा सा प्रॉफिट बुकिंग भी होने का चांस है, ठीक है। तो इसको थोड़ा नज़र रखिए। उसके बाद बात करेंगे, अच्छा अब कुछ ऐसे इंपॉर्टेंट कंपनी की शेयर है ना, आप लोगों ने भी नोटिस किया होगा कि लास्ट एक से दो हफ्तों के अंदर, एक से दो हफ्तों के अंदर काफ़ी ज़्यादा चल चुका है और उनमें से कुछ बड़े बड़े कंपनी की शेयर भी हैं। तो अब जैसे कि आपको मालूम होगा कि कोई कंपनी की शेयर देखिए हमेशा तो चलेगा नहीं, एक लेवल पे जाने के बाद थोड़ा प्रॉफिट बुकिंग होगा ही, है ना, ये तो रूल्स है। अब तो जिसके चलते आर एस इंडेक्स ना ये सारी कंपनी का सेवेंटी प्लस में पहुंच चुका है, मतलब ओवरबॉट जोन पे, मेरे कहने का मतलब। तो हो सकता है कि अब देखिए ज़रूरत नहीं है कि कल ही होगा, बट आगे कभी भी हो सकता है, पॉसिबिलिटी है। जैसे कि भारत की सेकेंड लार्जेस्ट प्राइवेट कंपनी, मतलब प्राइवेट बैंक आपकी आईसीआईसीआई बैंक लिमिटेड की शेयर देखिए लास्ट एक महीने पे काफ़ी चल चुका है, खास करके लास्ट दो हफ्ते के अंदर ये देखिए शेयर बारह सौ में था, यहाँ से देखिए ग्यारह बारह परसेंट मूव कर गया। अब देखिए आईसीआईसीआई बैंक ये कोई छोटे मोटे बैंक थोड़ी ना है, नौ साढ़े नौ लाख करोड़ की मार्केट वैल्यूएशन, लास्ट डे भी चार परसेंट मूव किया। हो सकता है यहाँ पे थोड़ा प्रॉफिट बुकिंग देखने को मिले, प्रॉफिट बुकिंग यहाँ पे जो होगा गिरावट नहीं, प्रॉफिट बुकिंग होगा, ठीक है। लार्सन एंड टुब्रो की बात करें, ये शेयर भी देखिए लास्ट कुछ टाइम से चल चुका है। और मोस्ट इंपॉर्टेंटली मैं कहूँगा लार्सन एंड टुब्रो के लिए तीन हज़ार आठ सौ इस लेवल को ब्रेक कर पाना थोड़ा टफ हो रहा है, बार बार यहाँ से शेयर रिजेक्ट हो रहा है। तो शेयर अगर अड़तीस सौ रुपये के लेवल को ब्रेक कर लिया सक्सेसफुली, ऊपर स्टेबल होगा तो वो अलग बात है, बट यहाँ से फिर से अगर रिजेक्ट हो गया तो उस केस में थोड़ा सा डाउनवर्ड मूवमेंट हो सकता है, ठीक है। अच्छा नेक्स्ट दोस्तों important company Bajaj housing finance, because इसका वैल्यूएशन की बात करें और दूसरी बात लिस्ट तो हो चुका है, अभी आगे भी थोड़ा सा प्रॉफिट बुकिंग हो सकता है बिकॉज शेयर की वैल्यूएशन काफ़ी इंपॉर्टेंट है मतलब। और दूसरी बात यहाँ पे थोड़ा सा सेल ऑफ भी हो सकता है बड़े इन्वेस्टर्स द्वारा जिनको अलॉटमेंट मिला था आईपीओ में, ठीक है, इसको नज़र रखिए। नेक्स्ट इंपॉर्टेंट कंपनी दोस्तों बीएसई। अब देखिए बीएसई में होने का चांस ना मैं कहूँगा यहाँ पे फिफ्टी फिफ्टी है, क्योंकि बीच बीच में एनएससी आईपीओ से रिलेटेड जो इंपॉर्टेंट अपडेट आए उसके चलते हमने देखा शेयर में लगातार स्पाइक हो रहा है। जैसे लास्ट डे अब देख लीजिए साढ़े छः परसेंट मूव किया, लास्ट पाँच दिन पे उनतीस परसेंट मूव किया, एक महीने पे, एक महीने बोलना गलत होगा एक्चुअली, लास्ट दो हफ्तों के अंदर, दो हफ्तों के अंदर almost forty three forty five percent share move कर चुका है, ठीक है। तो इसको भी थोड़ा नजर रखिए, शेयर में थोड़ा डिप प्रॉफिट बुकिंग हो सकते हैं। हाँ शेयर अगर चार हज़ार का लेवल ब्रेक करके निकल गया वो अलग बात है, ठीक है, वो डिफरेंट सिनेरियो है। अगर नहीं ब्रेक कर पाए तो थोड़ा सा प्रॉफिट बुकिंग हो सकते हैं, तैयार है ना, अच्छी कंपनी है नो डाउट।
अच्छा, नेक्स्ट इंपॉर्टेंट शेयर है दोस्तों मिसेस बेक्टर फूड लिमिटेड। ये शेयर भी हमने देखा कि लास्ट ऑलमोस्ट एक महीने से काफ़ी ज़्यादा चल चुका है। जैसे कि आप देखिए लास्ट दिन चार परसेंट मूव कर गया, हाई टच किया, वहीं पे क्लोजिंग दिया, पाँच दिन पे दस परसेंट चल चुका है और एक महीने पे देखिए बत्तीस परसेंट। ये शेयर जो है ना इसका भी आर एस आई इंडेक्स आपका ओवरबॉट पे चल रहा है। अब देखिए जरूरी नहीं कि कल ही गिरावट होगा, मेरा कहने का मतलब है ओवरबॉट में चल रहा है तो प्रॉफिट बुकिंग कभी ना कभी हो सकता है, थोड़ा अलर्ट हो जाइए, ठीक है। ओके नेक्स्ट दोस्तों बात करेंगे, अच्छा हिंदुस्तान यूनिलीवर के साथ साथ ना एफ एम सी सेक्टर के ऊपर भी थोड़ा सा नज़र रखिए। F M C G sector, ये सेक्टर भी हमने देखा लास्ट एक महीने में काफ़ी ज़्यादा मूव किया था, तो इसको थोड़ा नज़र रखिए। उसके बाद देखिए दो बड़े कंपनी, एक हो गया आपके H D F C bank जिसका वेटेज काफ़ी ज़्यादा है, काफ़ी मतलब एक्चुअली सबसे ज़्यादा है, इसको ऊपर थोड़ा नज़र रखिए। रिलायंस इंडस्ट्री हो गया, ठीक है, तो रिलायंस इंडस्ट्री की शेयर भी लास्ट डे थोड़ा सा पॉजिटिव में क्लोजिंग दिया था। अब क्योंकि इसका वेटेज बहुत ज़्यादा है तो इसमें कुछ भी होता है अच्छा बुरा तो इंपैक्ट आपको इंडेक्स में देखने को मिलेगा। ओके तो दोस्तों ये कुछ इंडिविजुअल कंपनी की शेयर आपके साथ मैं शेयर किया। अब चले कुछ ग्रुप ऑफ कंपनी की शेयर के ऊपर लेके चलता हूँ। तो दोस्तों अभी आपके सामने मैं ओपन कर लिया निफ्टी फिफ्टी की टॉप टेन वेटेज की रिपोर्ट के ऊपर। अब देखिए निफ्टी फिफ्टी में है तो पचास शेयर, बट निफ्टी फिफ्टी को असल मायने में चलाता है उसमें मौजूद टॉप टेन वेटेज रखने वाली शेयर, ये तो हम सभी को मालूम है। अब देखिए सबसे ज़्यादा वेटेज कैरी कौन करता है, H D F C bank, Reliance industry अभी अभी मैं आपको बताया। उसके बाद देखिए I C I C bank weightage कितना है, ग्यारह परसेंट, नौ परसेंट, साढ़े सात परसेंट के ऊपर। अच्छा इसको छोड़ के Infosys लिमिटेड के ऊपर भी काफ़ी अच्छा वेटेज है, इवन लास्ट कुछ महीने पे काफ़ी इंक्रीज भी हुआ बिकॉज शेयर में भी अच्छा मूवमेंट हुआ था। ITC limited, TCS हो गया, Larsen Toubro, Bharti Airtel, Axis bank, State Bank of India, ये दोस्तों आपके टॉप टेन वेटेज वाली कंपनी के शेयर हो चुका है, ठीक है। इसको नज़र रखिए बिकॉज देखिए इसमें आपको तकरीबन कितना 55 से लेके 60 परसेंट की वेटेज आपको यहाँ पे दिख जाएगा, ये 10 कंपनी की शेयर के अंदर, तो इसका वैल्यू काफ़ी ज़्यादा है, ठीक है। अच्छा सेक्टरल वाइज अगर हम बात करें, जैसे कि individual share H D F C bank का सबसे ज़्यादा weightage, sectoral wise financial service sector का वेटेज सबसे ज़्यादा है, जिसके अंदर आपका बैंक्स एंड एनबीएफसी दोनों इंक्लूड हो जाता है। आईटी सेक्टर दूसरे पोजीशन पे, तो ये दो तो दो इंपॉर्टेंट सेक्टर। उसके बाद obviously oil gas and consumer fuel sector को नजर रखिए, इसका भी वेटेज काफ़ी अच्छा है, तो इसमें अगर कुछ मूवमेंट होता है तो ज़रूर आपको पूरा इंडेक्स में इंपैक्ट देखने को मिलेगा। बाकी दोस्तों और भी बहुत सारे इंपॉर्टेंट टॉपिक के ऊपर वीडियो आएगा नेक्स्ट कुछ वीडियो में, तो देखते जाइए। कोई डाउट्स है कमेंट करके पूछिए। फिलहाल इस वीडियो को वाइंड अप करता हूँ, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो पे। टेक केयर, बाय बाय, जय हिंद।